हेलो इन्वेस्टर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT के बाज़ार पर। akums drugs अब शेयर में कर-, परिवर्तित हो चुका है इस आईपीओ की सक्सेसफुली आज लिस्टिंग हो चुकी है और डेफिनेटली 6% के प्रीमियम पर अपने को आईपीओ लिस्ट होता हुआ देखने को मिला, लेकिन उसके बाद एक बढ़िया आप कह सकते हैं बाइंग इस शेयर में आती हुई देखने को मिली है। 18% की तेज़ी इंट्राडे में शेयर दर्ज करता हुआ देखने को मिला है और यहाँ पर स्टॉक लगभग दिन के हाइस पर आज क्लोज होता हुआ देखने को मिला है। तो काफ़ी बढ़िया सेशन आज अपन कह सकते हैं akums drugs के लिए रहता हुआ देखने को मिला। इस वीडियो के अंदर हम akums drugs के सेवेंथ ऑफ अगस्त यानी कल के लेवल्स पर बात करने वाले हैं वेडनेसडे के, एंड क्या अब साढ़े आठ सौ रुपये का शेयर कल शेयर छू पाएगा, सब पर बात करेंगे। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले डिस्क्लेमर, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए, ये अपने एडवाइज़र की सलाह लेकर ही खरीदारी या बिकवाली करें। शुरुआत करें यहाँ पर न्यूज़ आर्टिकल्स के साथ, तो डेफिनेटली दोस्तों अनुमान था कि स्टॉक लगभग इस 10% के आसपास लिस्ट करेगा पॉजिटिव में, बट सिर्फ 6% का लिस्टिंग हुआ। All credit goes to market, जिस हिसाब से दो दिन में मार्केट के डायनामिक्स चेंज हुए, जिसके चलते डेफिनेटली यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं इस आईपीओ के लिस्टिंग में फ़र्क पड़ता हुआ देखने को मिला है, क्योंकि यहाँ पर 90 टाइम्स अगर आप देखेंगे क्यूआईबीज़ ने पार्टिसिपेट किया था, 60 टाइम्स टोटल सब्सक्रिप्शन था इस आईपीओ में, तो छोटा मोटा सब्सक्रिप्शन नहीं था, काफ़ी बढ़िया सब्सक्रिप्शन इस आईपीओ में आता हुआ देखने को मिला था। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं एक दिन पहले का आर्टिकल है जहाँ पर अनुमान था कि 10 से 15% का लिस्टिंग गेन पर डेब्यूट करेगा, बट डेफिनेटली वहाँ पर डेब्यूट नहीं होता है। But overall at the end अच्छी लिस्टिंग, अच्छी आप कह सकते हैं क्लोजिंग आती हुई देखने को मिली। बाकी यहाँ पर कंपनी की अगर आप बात करेंगे तो आप सभी को पता ही होगा, basically company drugs and pharma company है, जहाँ पर कंपनी के काफ़ी सारे क्लाइंट्स हैं, एलेम्बिक फार्मा, सन फार्मा, सारी बड़ी-बड़ी कंपनीज, डाबर, सब कंपनीज के दोस्तों कंपनी के क्लाइंट्स हैं। एंड यहाँ पर कंपनी बेसिकली 79 लैक्स के प्रॉफिट में आती हुई देखने को मिली। 22 में 250 करोड़ का कंपनी का दोस्तों लॉस था और अभी 79 लाख का कंपनी का प्रॉफिट है। 2022 में कंपनी का 3600 करोड़ का रेवेन्यू था और इस साल कंपनी का 4000 करोड़ का रेवेन्यू, 4200 करोड़ का अप्रॉक्सीमेटली। तो ये काफ़ी बढ़िया दोस्तों कंपनी का कामकाज है। एंड ओवरऑल अगर अपन एक दिन के चार्ट्स की बात करेंगे तो यहाँ पर आज निफ्टी भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा गिरावट में ट्रेड कर रहा था। जी हाँ, हायर लेवल पर आज निफ्टी ने 250 पॉइंट्स की तेज़ी करी थी। May be I am wrong, अगर आप करेक्ट कर दीजिएगा। 250 पॉइंट्स तक गया मार्केट, फिर धीरे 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 मार्केट में काफ़ी बड़ी गिरावट यहाँ पर आप कह सकते होती हुई देखने को मिली। आज भी आई थिंक सो मैक्सिमम लोगों के पोर्टफोलियोज नेगेटिव में ही रहते हुए देखने को मिले होंगे। बाकी यहाँ पर अगर अपन बात करें akums drugs की वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम बा-, काफ़ी इंफ्र-, इंप्रेसिव आती हुई देखने को मिली और डिलीवरी परसेंटेज और हमारे पास जो लार्ज डील्स है उसके भी आंकड़े आते हुए देखने को मिले। तो ये काफ़ी इंप्रेसिव वॉल्यूम है, एक आप कह सकते हैं 700-800 रुपये के शेयर में इतनी अच्छी वॉल्यूम, ये अच्छी बात है। अब पता नहीं दोस्तों कहाँ पर कौन सी आप कह सकते हैं ब्रोकिंग हाउसेस ने आज खरीदारी करी है, बट ओवरऑल यहाँ पर आज 23.47 मिलियन की वॉल्यूम आई है। एंड इंट्राडे में जिन लोगों को खरीदारी का मौका मिला और जिन लोगों ने आप कह सकते हैं रिस्क का फ़ायदा उठाया, फियर में बाय किया, उन लोगों को आज मुनाफा काफ़ी बढ़िया होता हुआ देखने को मिला, क्योंकि जिस हिसाब से आज कह सकते हैं काफ़ी सारे लोगों को तो ये उम्मीद थी कि नेगेटिव में लिस्ट होगा। इवन मैं भी यही सोच रहा था कि दस परसेंट नीचे होगा या दस परसेंट ऊपर होगा, तो इसी के बीच में मैं झूल रहा था कंफ्यूजन में। बाकी आप कह सकते हैं जिन लोगों ने भी आप कह सकते हैं इस फियर में बाइंग करी है सेवन ट्वेंटी फाइव के जोन से, सीधे सेवन नाइन्टी सेवन का आज हाई पर क्लोजिंग आती हुई देखने को मिली है। क्लोजिंग एक रुपये नीचे आई है, बट अपन कह सकते हैं कि स्टॉक ने काफ़ी बढ़िया क्लोजिंग करी है, मार्केट के बिल्कुल अगेंस्ट ये शेयर ने कारोबार किया है। यहाँ पर अगर आप बात करेंगे फॉरम सेंटिमेंट्स की, तो सेंटिमेंट अगर आप देखेंगे सेवेंटी फाइव परसेंट लोग अभी भी इस शेयर में बुलिश है, सत्रह परसेंट लोग इस शेयर में ब-, बियरिश है और आठ परसेंट लोग न्यूट्रल है। तो ओवरऑल सेंटिमेंट्स ठीक ठाक ही इस काउंटर के रहते हुए देखने को मिल रहे हैं। बाकी यहाँ पर कुल मिलाकर टू थर्टी फोर लार्ज डील्स आज इंट्राडे में होती हुई देखने को मिली है। एंड शेयर जो है आप देख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स परसेंट नीचे रेट कर रहा है अपने हाई से, तो डेफिनेटली ये हाई कल ओपनिंग में मुझे लगता है टूटता हुआ देखने को मिल जाएगा। और ओवरऑल जिन लोगों ने भी खरीदारी करी है आज प्री ओपनिंग में, यहाँ पर आप देख सकते हैं नाइन पॉइंट एट थ्री परसेंट की तेज़ी उनके पोर्टफोलियोज में आज होती हुई देखने को मिल गई होगी। तो काफ़ी आप कह सकते हैं अभी मार्केट जिस हिसाब से ट्रेड कर रहा है काफ़ी कम ही शेयर्स इतना मोमेंटम देते हुए देखने को मिल रहा है। जिन जिन लोगों ने मोमेंटम कैच किया उन लोगों के लिए काफ़ी आज बढ़िया चांदी होती हुई देखने को मिली। बाकी डिलीवरी परसेंटेज की बात करें तो डिलीवरी परसेंटेज करेंटली दोस्तों फिफ्टी परसेंट के आसपास यहाँ पर आज के दिन आता हुआ देखने को मिला है, जो कि काफ़ी बढ़िया रहता हुआ देखने को मिल रहा है। तीन करोड़ की वॉल्यूम पे एक करोड़ शेयर्स लोग घर लाते हुए देखने को मिले, which is a good thing. And अब अगर स्टॉक के अपन चार्ट्स पर फोकस करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं स्टॉक के चार्ट्स पर आ गया हूँ और यहाँ पर अगर अपन चार्ट्स को एनालाइज करेंगे तो यहाँ पर लिस्टिंग होती है, खुलते ही शेयर इस लेवल पर जाता है, फिर यहाँ पर पैनिक सेलिंग होती हुई देखने को मिलती है, फिर जैसे ही पैनिक सेलिंग खत्म होती है स्टॉक में आप कह सकते हैं एक बॉटम आता है, फिर वहाँ से धीरे धीरे स्टॉक में तेज़ी होती है और एट द एंड अगर आप देखेंगे तो एक कंसोलिडेशन का फेज़ आया लगभग साढ़े दस बजे से यहाँ पर ग्यारह बजे तक। इस कंसोलिडेशन के फेज़ का जैसे ही ब्रेकआउट आया स्टॉक ने फिर दोस्तों एक कंसोलिडेशन किया है सवा ग्यारह से लगभग। दोस्तों अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो बा-, ब-, लगभग एक बजकर तेईस मिनट तक यहाँ पर कंसोलिडेशन का फेवर आता हुआ देखने को मिला। फिर यहाँ पर दोस्तों शेयर तेजी करता गया और एट द एंड स्टॉक लगभग दिन के हाइस पर क्लोजिंग देता हुआ देखने को मिला है। तो ओवरऑल काफ़ी बढ़िया सेशन आज इस शेयर के लिए रहता हुआ देखने को मिला है। और अब जो लोग दोस्तों खरीदारी के बारे में सोच रहे हैं, मैं यही कहूँगा उन लोगों को सेवन फिफ्टी रुपीज़ का आप इस काउंटर में एस एल लेके चले, क्योंकि सेवन फिफ्टी रुपीज़ के नीचे अगर ये शेयर फिसला तो गिरावट यहाँ पर बड़ी हो सकती है, बिग फॉल यहाँ पर आ सकता है अगर सेवन फिफ्टी के नीचे गया। बाकी हायर साइड पर मुझे लगता है कि 825 से लगाकर 850 तक के लक्ष्य जो है अपन इस काउंटर में देख सकते हैं। बाकी ओवरऑल चार पाँच दिन मुझे लगता है कि थोड़ा ये काउंटर अभी ऐसे आपको ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा, एकदम से हाइज एकदम से लो। तो यहाँ पर चार पाँच दिन थोड़ा कॉशियस रहिएगा। बाकी overall company long term basis पर मुझे बढ़िया नज़र आती हुई देखने को मिल रही है। शॉर्ट टर्म में भी आई थिंक सो अगर निफ्टी का आप कह सकते हैं तेज़ी होती है, अगर निफ्टी चौबीस चार सौ रुपये के चौबीस चार सौ के ऊपर जाता है और क्लोजिंग आती है चौबीस चार सौ के ऊपर, तो वो definitely mid cap small cap plus दोस्तों ये आईपीओ वाले स्टॉक सब में दोस्तों पॉजिटिविटी रहती हुई देखने को मिलेगी एंड ऐसे वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलते हुए देखने को मिलेंगे। बाकी जिन लोगों के पास पोजीशंस है अभी होल्ड करके रखें अपनी पोजीशंस को with a stop loss of 750 and a target of 825 to 850 in short term basis. Overall long term की मैं यही सलाह दूंगा कि अगले जो क्वार्टरली रिजल्ट्स आएंगे वो रिजल्ट्स का वेट करें। अगर रिजल्ट्स पॉजिटिव आते हैं तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के लिए अपन कंटिन्यू करेंगे। बाकी कुछ आप कह सकते हैं चार्ट्स पर डिस्टॉर्शन नज़र नहीं आ रहा है, अच्छी तेज़ी यहाँ पर अपने को होती हुई देखने को मिल सकती है। तो होप सो आपको वीडियो पसंद आया होगा एंड ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you friend watching this video.